हेलो एवरीवान मैं सीवम चौधरी आप लोग का हार्दिक स्वागत करता हूं हम लोग देख रहे हैं यूनिट से बैन लेक्चर फाइब सिग्नल सिस्टम जिसमें हम लोग डायराम रिडक्शन टेक्निक की मदद से हम लोग ट्रांसफर फंसन को निकालते हैं तो पहले कोश्चन को अच्छे से देखिए यहां पर आपको समिंग पॉइंट है यह फिर समिंग पॉइंट है यहां है यहां जी टू है यहां फिर समिंग पॉइंट है यहां जी थी है एच वन है अब देखिए इस यह क्या है अपका निगेटिव फिडबेक है यहां पर देखिए तो यहां पर क्या है एक आपका टेक पॉइंट है यह टेक पॉइंट बीच में ही है अगर इस टेक नहीं होना चाहिए तो यह आपका और जो है टेक पॉइंट यह ऑफ्स्टेकल की तरह काम कर रहा है मिंस बीच में है तो आप इस लूप को सॉल्व नहीं कर पाएंगे तो हम लोग अगर टेक पॉइंट को ब्लॉक के बाद मिले जाएं तो क्या हो जागा यह फिरी हो जागा टेक पॉएंट के ब्रांच में हम लोग इंट्रोडिvé करते हैं तो यहां पर देखिए क्या हो जागा इस तो ब्रांच यहां पर कि सब..? आपकाzhष्ण में दिया हुआ है। सेम टू सेम को सन की तरह उतार दिए। बस केवल यहाँ पे क्योंकि लूप है निगेटिव पेख है इसको आप सॉल करेंगे इसको जब सॉल किजिएगा तो क्या हो जाएगा यहां पर देखिए जी थी बटे वन प्लस जी थी इंटु एच यहां पर इसके बदले में हम लोग यह चीज को लिखें बाकि आपका सेम टू सेम हम लोग उतार देंग हम लेखेंगे अब देखिये नेक्षट मीए दोनों क्या है आपका क्ला उटकर करेंगे नेगैयोग की लुट्व करेंगे यह चीज़ी में हम를ग करेंगे यह क्या कर लेंग यहां पर देखिए आपका यह दोनों ब्लॉक का सक्टे गया जाएगा G2 G3 बट्टे 1 प्लस G3 इंटू H1 तो यहाँ पर हम लोग लिख दिए G2 G3 बट्टे 1 प्लस G3 इंटू H1 और यहाँ पर आपका same to same बागी चीज़ को हम लोग लिख देंगे अब देखिए यहाँ पर फिर आपका यह जो है यह एक लूप बन रहा है यह एक जोज लूप बनना है निगेटिव फिडबैक है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे फिर निगेटिव फिडबैक हम लोग लोग कर लेंगे तो क्या जाएगा दीश बट्टे 1 प्लस इस इंटू दिस तो देखिए इसको अगर सॉल्व कर रहे हैं तो जी टू जी थी बट्ट प्लस इंटू एस वन बट्टे 1 प्लस इंटू दिस तो इसको सॉल्व किये तो आपको फाइनली क्या आजाएगा यह आपको आजाएगा यह आपका स्टेप फोर में आपको इस दूनों को आप क्या किजेगा जो आपका निगेटिव फिडबैक है उसको सॉल्व किजेगा तो इसके जगह पर हम लोग यह कंप्लीटली लिखेंगे बांकी सब सेम रहेगा तो देखिए आपको आजाएगा जी टू जी थी बट्टे वन प्लस जी थी एच वन प्लस जी टू एच टू यह आपका आगया इसको अप सॉल्व करने पर तो यहां पर हम लोग लिख दिए य देखिए हम लोग क्या कि यह दोनों का product कर दिए तो हो जाएगा जी टू जी टू जी थी बट्टे वन प्लस जी थी एच वन प्लस जी टू एच टू यह आपका इस्टे फाइब में आ गया अब देखिए अब यहां पर निगेटिव फीड़एक है और यहां पर कुछ नही हम लोग लेते हैं तो अब फिर यह निगेटि फिरएक है तो फिर इसके लिए लिखे लिखे जाएगा इतना बटे वन प्लस झी टू एच टू हम प्लस G2 H2 गुने 1 इसको solve किज़ेगा तो finally आपको क्या जाएगा यहां पर बटा पर कजोल किज़े तो नीचे वला कर जाएगा तो आप solve किज़ेगा तो CS बटे RS क्या जाएगा यह इसके बाद आपका single block में आएगा तो आपका CS बटे RS क्या जाएगा लेकिन जब हम लोग step by step उसको solve करना शुरू किए तो आसानी से solve हो गया यहां पर सबसे वरा advantage क्या है आपको जो question में है question को देखके ही उतार देना है बस जिसको आप replace कर रहे है जो step कर रहे है उसको replace करना है बांकि सब चीज सेम टू सेम हम लोग लिख देते हैं तो question के recording ही आपको चलना रहता है तो थोड़ा यह भी आपका फर्वाड पाथ है यहां पर निगेटिव फिट बैक है यहां पर आर पैस है यहां सी ओपैस है तो हम लोग पहले क्या करेंगे आपका ब्लॉक का ब्लॉक आर इन पेरल्व दोनों ब्लॉक यह ही पैरल्le में है आपका और यह ग्या Remember एसका क्या हो जाएका g प्लास जी टू और इसका क्या हो जाएगा जीत माइनेस जीदवर क्यों कि यहां पर पिलस है यहांब से था जीत यहां पर दोनों प्लस था तो आपको देखिए यहां पर जी वन प्लस जी टू हो गया और आपका नीचे में जी फिरी माइनस जी फोर आ गया हम लोग कर लिए अब देखिए आप यह कौन सा है नीगेटीव फीटवेक आ रहा है नीगेटीव फीटवेक आ रहा तो क्या हो जागा दीश प्लॉस जी टू बटे a one-plus Why iuto Oh 22 फीटम्रेंग पृत में जीटिरी urगress जीफ़ोर तो आपको फाइनेली यह c1 Siberian 22 उनकल जीटू ईन्ट क्या सब लिए तो सीज़ पता आपको यह दुनों को multiply कर लिए तो आपको आजाएगा 1 plus G1 G3 minus G1 G4 plus G2 G3 minus G2 G4 यह दुनों को आप solve कर लिजे तो आपको finally CS बटे RS आपको आगया this तो question के according चलिए question को देखिए और उसको solve करने का कोशिज कीजिए उसको समझने का कोशिज कीजिए स्टेप बस हमको same to same question यहां पर जैसे solve किए यहां से यह दुनों से रहा यहां पर आपका summing point था तो यहां पर रही गया यह summing point यहां से आया था तो यहां से आ गया तो same question की तरह ही question के according की हम लोग proceed करते हैं ब्लॉग diagram reduction टेक्निक में तो यह आपका था question तो जितना question को आप solve कीजिएगा आपका confidence level उतना ही built होगा तो practice कीजिए practice बहुत ही जरूरी है जितना practice कीजिएगा उतना आपका creativity बरहेगा thank you